नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? Finally first time Indian telecom company और साथ में गवर्नमेंट का भी तीन हजार करोड़ रुपए का लॉस हुआ है और ये सिर्फ एक ही वजह से पॉसिबल हो पाया है, वो है डिजिटलाइजेशन के वजह से। क्योंकि यहाँ पे जो इंटरनेशनल कंपनियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा खेलने की कोशिश कर रही हैं गवर्नमेंट और इंडियन टेलीकॉम कंपनियों के द्वारा, जिससे कि वो अपना जो रेवेन्यू है स्पेशली इंडियन कस्टमर्स को सर्व करने के लिए जो सर्विस दी जाती है उस पे वो अपना पैसा बचाना शुरू कर दिया है। इस वजह से तीन हज़ार करोड़ रुपए का लॉस तो हुआ है, लेकिन आपकी सिक्योरिटी के साथ इस पे कॉम्प्रोमाइज़ भी हो रहा है। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो ये कंसर्न बहुत बड़ा देखने के लिए मिलता है। Cellulars Association of India, जैसे कि Jio की बात करें, Airtel की बात करें, Vi की बात करें और BSNL भी बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते होंगे, BSNL की बात करें, उन्होंने रिपोर्ट किया है कि ये अमेज़ॉन और Microsoft जैसी कंपनियां जिसमें कि ज़्यादातर लोग इंटरनेशनल कंपनियों के जब ओटीपी या बात करी जाए तो किसी भी तरीके के मैसेज आते हैं इंटरनेशनली, तो वहाँ पे इंडियन टेलीकॉम कंपनियां बहुत ज़्यादा पैसा कमाती हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी दिक्कत ये हो गई है कि अब अमेज़ॉन और Microsoft जैसी कंपनियों ने जो नॉर्मल ओटीपी हो गए या बात करी जाए तो नॉर्मल मैसेजिंग हो गए, उन्हें स्किप करके WhatsApp, Telegram का यूज़ करना शुरू कर दिया है यूज़र्स के लिए और अदर्स एप्लीकेशन का, जिससे कि वो डायरेक्टली एंटरप्राइजेस मैसेज थे वो डायरेक्टली ओटीपी हो या प्रमोटर मैसेज हो या बात करी जाए तो रिमाइंडर हो, वो डायरेक्टली अब WhatsApp, Telegram या अदर्स एप्लीकेशन के द्वारा भेजे जा रहे हैं कस्टमर्स को, जिससे कि डायरेक्टली बात करी जाए तो जो इंडियन टेलीकॉम कंपनियां थी उन्हें स्किप करने का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है इंटरनेशनल कंपनियों को, जो बिल्कुल नहीं छोड़नी। स्पेशली मैं Jio की ही बात करूंगा, आप ये मेरी WhatsApp चैट देखेंगे, इस पर टोटल ही WhatsApp पे आपको Jio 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 ही दिखाई देगा। तो यहाँ पे मतलब जो लोकल और डोमेस्टिक एंटरप्राइजेस कंपनी है वो भी मैक्सिमम जो है अब कहीं ना कहीं WhatsApp WhatsApp पे एक अच्छी बात यह है कि आप डायरेक्टली इमेज, वीडियो और डायरेक्टली बात करी जाए तो ऑर्डर बुक करवा सकते हैं, बहुत सारी ऐसी फैसिलिटी देखने के लिए मिलती है। लेकिन मैसेज पे सिर्फ आप एक रिमाइंडर, एक मैसेज भेज सकते हैं, उस पर लिंक भेज सकते हैं, फिर कस्टमर को लिंक के द्वारा वहाँ पर जाना पड़ता है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रोसेस। लेकिन WhatsApp पर ऐसा नहीं है, आप WhatsApp पर ही सब कुछ भेज सकते हैं। और इत्तेफाक WhatsApp एक प्राइमरी चीज़ है जिससे कि लोग कहीं ना कहीं इंटरनली कनेक्ट रहते हैं। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। Regular Update के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, जैसे कि अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से आप सामान खरीदते हैं तो वो अपना प्लेटफॉर्म चार्ज बहुत ज़्यादा लगाते हैं, लेकिन डायरेक्टली आप सेलर से खरीदते हैं तो on market price fifty to sixty percent तक आपकी बचत हो जाती है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप ये भी देख सकते हैं तो कितना बड़ा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलता है। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में इंडिया मार्ट का लिंक है, एटलीस्ट वहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हैं और अपनी एक बेस्ट डील क्रैक कर सकते हैं।
तो टेलीकॉम कंपनियों ने लेटर भेजा है सेंट्रल गवर्नमेंट को, जिसमें कि उन्होंने साफ तौर पे कहा है वायलेशन ऑफ लाइसेंसिंग सर्विस और सिक्योरिटी नॉर्म्स का एक तरीके से कह सकते हैं कि पूरा खिलवाड़ चल रहा है। साथ में जो रेवेन्यू बाहर से आ रहा था वो लॉस हो रहा है और बहुत सारी जो अर्निंग थी सेंट्रल गवर्नमेंट और टेलीकॉम कंपनियां कमाती थी मिलके टैक्स के तौर पे, डायरेक्टली रेवेन्यू डायरेक्टली प्रॉफिट, वो कहीं ना कहीं एक बिग लॉस देखने के लिए मिल रहा है। तो फाइनली टेलीकॉम कंपनियों ने सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछा है कि वो डिक्लेयर करें कि WhatsApp, Telegram मतलब ऐसी जो भी ओटीटी एप्लीकेशन ही कहलाते हैं ये, ये भी, तो इन ओटीटी एप्लीकेशनों के द्वारा जो ये इनलीगल एक्टिविटीज़ की जा रही है स्पेशली इंटरप्राइजेज कम्युनिकेशन के लिए, तो इस पर क्या सेंट्रल गवर्नमेंट की राय है और क्या सेंट्रल गवर्नमेंट इस पर कर रही है। इंडियन टेलीकॉम कंपनी साफ तौर पे ये चाहती है जो भी प्रैक्टिस करने की कोशिश की जा रही है WhatsApp, Telegram पे कि लोकल डोमेस्टिक इंटरप्राइजेस को ललचाने की और इंटरनेशनल डोमेस्टिक इंटरप्राइजेस को ललचाने की, वो हमारे प्लेटफॉर्म यूज़ करें, हमें फ़ीस दे मंथली, हम लोगों को कहीं ना कहीं ज़्यादा से ज़्यादा रीच करवाएंगे, तो वो प्रैक्टिस बंद करवाई जा सके। क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत WhatsApp के साथ खुद है, क्योंकि आप एक WhatsApp चार डिवाइसों में लॉगिन कर सकते हैं, उस पर ओटीपी आ रहे हैं, उस पर सब कुछ आ रहा है, क्योंकि वहाँ पर आपका ओटीपी सब देख सकते हैं फोर स्क्रीन के साथ, लैपटॉप पे डेस्कटॉप पे ओपन कर रखा है, वहाँ पे मैसेज चले जाते हैं। तो ये तो खुद WhatsApp का, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ग्रे एंड अनमेंशन रूट, जो कि ये मतलब इंटरनेशनल इंटरप्राइजेस यूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं WhatsApp या Telegram के द्वारा। और सबसे ज़्यादा जो मतलब बात की जाए तो जो आपके पास ओटीपी आ रहे हैं वो पूरी तरीके से सिक्योर होते हैं टेलीकॉम के द्वारा, और स्पेशली बैंक से रिलेटेड आ रहे हैं, फाइनेंशियल से रिलेटेड आ रहे हैं, तो वो इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे पूरा कॉम्प्रोमाइज़ किया जा रहा है नेशनल सिक्योरिटी के साथ लोगों की, तो उस पर भी कहीं ना कहीं मेन ध्यान रहेगा। और जो डोमेस्टिक इंटरप्राइजेस बात करी जाए तो कम्युनिकेशन चार्ज रहता है वो बहुत ज़्यादा कम देखने के लिए मिलता है, बाय एसएमएस वो तेरह पैसे पर एसएमएस रहता है। लेकिन यही इंटरनेशनल इंटरप्राइजेस कम्युनिकेशन जो होता है वो चार रुपये से लेके चार रुपये पाँच पैसे, मतलब साढ़े चार रुपये पर मैसेजेस देखने के लिए मिलता है। इस वजह से जो इंटरनेशनल इंटरप्राइजेस कम्युनिकेशन करना चाह रही हैं वो कहीं ना कहीं बाईपास रूट WhatsApp और Telegram, जिससे कि उनकी एक भारी भरकम जो रेवेन्यू है वो बच पाए। लेकिन इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा रोल होगा, वो किस तरीके से एक्शन लेती है। और इंडियन टेलीकॉम कंपनियां डायरेक्टली क्लेम कर रही हैं, जो टेक कंपनियां हैं जैसे कि अमेजॉन हो गई या Microsoft हो गई, गूगल हो गई, इस तरीके की कंपनियां डायरेक्टली अवॉइड करना चाह रही हैं इंटरनेशनल इंटरप्राइजेस मैसेजिंग चार्ज, जिससे कि उनकी जो सेविंग है वो और ज़्यादा हो सके। लेकिन मैसेजिंग जो यूज़ होती है वो रेगुलेट होती है by telecom commercial communication customer preference regulation के अंतर्गत, जिसमें कि कहीं ना कहीं सी ओ ए आई इसे पूरी तरीके से ऑपरेट करता है। लेकिन जो ओटीटी एप्लीकेशन जिसमें कि आप मूवी या एंटरटेनमेंट से रिलेटेड चीज़ें देखते हैं तो उन पे ये फ्रेमवर्क रेगुलेट नहीं होता किसी भी तरीके से, लेकिन जो भी ओटीटी एप्लीकेशन जिससे कि आप चैट कर सकें, वीडियो कॉल कर सकें, ये सब बाईपास के जो तरीके होते हैं जिस पे आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता, बस आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, आप बाईपास कर लेते हैं टेलीकॉम सर्विसों को, तो उसे रेगुलेट करने की बात चल रही है। अभी हमने प्रीवियस वीडियो भी बनाई थी जिसमें कि हमने डिस्क्राइब किया था बहुत बड़ी गाज तो गिरने वाली है, लेकिन किस तरीके से गिरेगी, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट अपना इतना बड़ा रेवेन्यू वो भी 3000 करोड़ के लमसम वो लॉस करने की कोशिश नहीं करेगी और कहीं ना कहीं कमर कसने वाली है ओटीटी एप्लीकेशन पे। वो Regular Update आपको हम देते रहेंगे। बस एक छोटा सा काम जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा Regular Update के लिए। धन्यवाद।